आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
जून तक भारत को कोरोना का एक और टीका मिल सकता है। दरअसल कैडिला हेल्थ केयर लिमिटेड अपने कोविड 19 टीके के ट्रायल का डाटा मई के अंत तक सरकार को सौंप सकती है। कंपनी को उम्मीद है कि उसके जायकोव डी वैक्सीन के आपात इस्तेमाल की मंजूरी जून में मिल जाएगी।
जून तक भारत को कोरोना का एक और टीका मिल सकता है। दरअसल कैडिला हेल्थ केयर लिमिटेड अपने कोविड 19 टीके के ट्रायल का डाटा मई के अंत तक सरकार को सौंप सकती है। कंपनी को उम्मीद है कि उनके जायकोव डी वैक्सीन के आपात इस्तेमाल की मंजूरी जून में मिल जाएगी। रिपोर्ट्स में कंपनी के प्रबंध निदेशक शर्विल पटेल के हवाले से यह जानकारी दी गई है। यही नहीं, कंपनी 12 साल से ज़्यादा उम्र के बच्चों के लिए भी कोरोना वैक्सीन की मंजूरी पाने की दिशा में काम कर रही है। ब्लूमबर्ग ने अपनी एक रिपोर्ट में नाम उजागर न करने की शर्त पर एक व्यक्ति के हवाले से कहा है कि अहमदाबाद स्थित इस कंपनी ने अपने ट्रायल के तीसरे चरण के तहत 1500 से ज़्यादा बच्चों पर जायकोव डी टीके का परीक्षण किया है। रिपोर्ट के मुताबिक अभी भारत में बच्चों पर किसी टीके का परीक्षण नहीं किया गया है। फाइनेंशियल एक्सप्रेस के साथ बातचीत में पटेल ने कहा कि जायकोव डी के तीसरे चरण के ट्रायल में कोरोना के अलग अलग स्वरूपों पर इस टीके की प्रभाव उत्पादकता सामने आएगी। देश में इस टीके का बड़े पैमाने पर ट्रायल किया जा रहा है। उन्होंने बताया कि टीके के परीक्षण के लिए अट्ठाईस हज़ार से ज़्यादा वॉलंटियर्स को शामिल किया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक कंपनी का कहना है कि टीके को मंजूरी मिल जाने के बाद उनकी योजना अहमदाबाद और बड़ोदरा स्थित अपने संयंत्रों में हर साल 24 करोड़ वैक्सीन बनाने की है। कंपनी अपना टीका भारत को देने के साथ साथ बाहर अन्य देशों में भी निर्यात करेगी। देश अभी कोरोना की दूसरी लहर का सामना कर रहा है। इस बीच भारत सरकार के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार के विजय राघवन ने तीसरी लहर का आना अपरिहार्य बताया है। राघवन ने कहा कि तीसरी लहर को टाला नहीं जा सकता, लेकिन यह तीसरी लहर कब आएगी इसके बारे में निश्चित रूप से अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। तीसरी लहर में बच्चों के महामारी के गिरफ्त में आने की आशंका जताई जा रही है। सी न्यूज़ के लिए लक्ष्मीराज सिंह की रिपोर्ट।